सीरियस वीडियो में जोक मार रहे munchy भाई, क्या कर रहे हो यार। <laughs> इंस्टेंटली आ गया। ये कंपनी ना गलीच और जलील से भी नीचे गिरती जा रही है, ये दर गलीच और दर जलील होते जा रहे हैं। ये हाल हो रहा है पोको इंडिया का। तो भैया एक Poco X3 Pro फट गया इन भाई साहब का, इनका नाम है Amy Bhardwaj, but I think इनका असली नाम अमन भारद्वाज है। तो इनका Poco X3 Pro जो है वो फट गया और मैं पोको इंडिया ने इन्हें फ़ोन भेज दिया है रिप्लेसमेंट। अब ये नहीं पता कि नया भेजा पुराना भेजा, बट इनको फ़ोन भेज दिया है। अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इनको अभी वो फ़ोन मिला नहीं है, बट इनका कहना है कि ये अपना ट्वीट सबसे पहली बात तो डिलीट नहीं करेंगे। भाई साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इस दो कौड़ी की कंपनी के आगे खड़े हो रहे हो, क्योंकि इनका कहना है कि ये क्या करेंगे कि जब इनको फ़ोन मिल जाएगा तो ये उसकी फ़ोटो इस ट्वीट के जवाब में भेजेंगे। अब ये है फ़ोटोएँ जो कि फटा है इनका Poco X3 Pro जो कि ये चार्ज कर रहे थे। तो भैया फ़ोन इनका फट गया है ना, तो इन्होंने ट्वीट किया, पोको इंडिया ने इन्हें कांटेक्ट किया, फ़ोन भेज दिया। बट उसके बाद पोको इंडिया इतना गलीच है, उन्होंने मीडिया को पता है क्या स्टेटमेंट दी, ये ये स्टेटमेंट दी पोको इंडिया ने मीडिया को। स्टेटमेंट का कहना है कि अमन की गलती है, यूज़र की गलती है, फ़ोन पे प्रेशर डाला गया था। अबे ये इतने जलील और दो कौड़ी के एक कंपनी है ना, ये क्या बताऊँ मैं तुम्हें। कुछ महीनों पहले एक पोको X3 भी फटा था, उसमें भी इन्होंने यही किया था। इन्होंने कहा कि कस्टमर की गलती है, इनकी हवाबाजी देखो ये उसके बाद ट्वीट भी कर रहे हैं कि हमारी ये यूज़र से विनती है कि अपने फ़ोन की बैटरी को पंचर ना करे। भाई एक बात बताओ, कौन सही दिमाग का इंसान पेचकस लेके उसके अंदर छेद करने की कोशिश करेगा? ये हमेशा ही ऐसे करते हैं, इनकी फितरत है ये, इनकी फितरत है कि ये यूज़र को ब्लेम करते हैं। ये है इस कंपनी की औकात। मतलब उसका फ़ोन फट गया और उसमें मतलब जवाब क्या आ रहा है कि भाई बेड की चादर पे रख के कर रहा था तो फ़ोन फटेगा ही, तू गलत है। अबे ये सोच तुम कहाँ से लाते हो भाई, ये सोच वाले लोग कहाँ से आते हो? एक फ़ोन है, बेड पे रख के चादर पे रख के चार्ज करना टोटली नॉर्मल बात है भैया, दुनिया करती है। ये थोड़ी कि फ़ोन फट जाएगा, हार्ड सरफेस पे रख के फ़ोन को चार्ज करना चाहिए। अबे भाई अगर तुम्हारे लॉजिक से चलें और ये खतरा है कि भाई फ़ोन को बेड पे रख के चार्ज करो, तो भाई कंपनी को लिख के देना चाहिए ना मैनुअल में वार्निंग के साथ, लाल के साथ, लाल वार्निंग कि फ़ोन को बेड की चादर या शीट पे रख के चार्ज ना करें, हार्ड सरफेस पे रखें। भाई हार्ड सरफेस से कुछ और ना समझ जाना, क्योंकि हार्ड और भी <laughs> ये कुछ और हार्ड हो गया उस पर रख के कर लिया, मत करना भाई वहाँ पे रख के। सीरियस वीडियो में जोक मार रहे munchy भाई, क्या कर रहे हो यार, इंस्टेंटली आ गया। हाँ तो भैया ये ये दो कौड़ी का लॉजिक है देखो कि हार्ड सरफेस पर रख के करना है चार्ज। भाई कल को, और जिनकी ये सोच है ना कि बेड पे रख के चार्ज कर रहा था इसलिए फट गया, सबसे पहली बात ये सब चीज़ें टेस्ट होती हैं, ठीक है। तुम्हें क्या लगता है कि वो पागल हैं साले, वो उनको नहीं पता कि लोग बेड पे रख के चार्ज करेंगे। फ़ोन में एक थर्मल नाम की चीज़ होती है जिसके हिसाब से अगर आसपास का टेम्परेचर बढ़ जाए तो चार्जिंग स्पीड स्लो हो जाती है, वो इसीलिए होती है। दूसरा, अगर तुम्हारे लॉजिक से जाएँ तो अगर तुमने गलती से 120 वाट या 200 वाट चार्जिंग वाला फ़ोन खरीद लिया इनका Xiaomi का, है ना, तो तुम तो स्पेशली जाके बर्फ़ की सिल्ली और आइस कूलिंग सिस्टम लोगे या लिक्विड नाइट्रोजन का सिस्टम लोगे कि उस पर रख के मैं अपने फ़ोन को चार्ज करूँगा वरना फट जाएगा। क्या मतलब धकियानूसी लॉजिक है एकदम, है ना। और भाई और और पोको इंडिया का लॉजिक कि फ़ोन पे प्रेशर था। अबे एक बात बताओ, तुम जेरी रिक का चैनल देख लो या गुप्ता जी का चैनल देख लो, दुनिया भर के फ़ोन के वो स्ट्रेस टेस्ट करते हैं, उनका तो आज तक कोनी फ़ोन फटा भाई जब वो उसे बेंड कर रहे थे फुल प्रेशर के साथ, और तुम बोल रहे हो भाई कि इस फ़ोन पे प्रेशर था। अबे पोको इंडिया के लॉजिक से जाऊंगा तो मैं बता रहा हूँ भाई, वो ट्वीट चेंज शुरू कर दो कि पोको इंडिया का लॉजिक अपने पिछवाड़े की पॉकेट में मत रखना, क्योंकि अगर उस पर रख के बैठ गए तो भाई पिछवाड़ा भी गायब हो सकता है साथ में, एक तरफ का पिछ <laughs> एक तरफ का पिछवाड़ा भाई साहब गायब हो जाएगा। मैं बता रहा हूँ, इनके फ़ोनों की स्पेयर पार्ट्स की क्वालिटी कम है, जो ये मटेरियल यूज़ कर रहे हैं वो दो कौड़ी का है और कुछ नहीं है। ये अपने बॉर्डर पार उस तरफ ये बढ़िया माल यूज़ करते हैं, क्योंकि वहाँ पे क्या है, वहाँ पे फटे कोई फ़ोन, वहाँ की सरकार मार लेगी इनकी धो धो के कुत्ता बना देगी इनका। अपने यहाँ क्या है, अपने यहाँ कोई वो नहीं है, मतलब कोई कोर्ट में केस भी कर देगा तो पाँच साल उसे केस में लग जाएंगे, तब तक वो नया फ़ोन भी ले चुका होगा, वो कहेगा छोड़ो। किसी और देश में चले जाओ, अमेरिका में फट जाए फ़ोन या फिर आपका यूरोप में कहीं फट जाए, ऑस्ट्रेलिया में फट जाए, वहाँ पे बोल के दिखा देंगे, वहाँ पे बोल के दिखा देंगे कि कस्टमर की गलती है। वो वापस इन्हें कोर्ट में ऐसा सू करेगा ना, इनका सारा 800% ईयर ऑन ईयर जो ग्रोथ है वो सारी निकल जाएगी एक ही लॉ सूट में। मिलियंस ऑफ डॉलर्स मिलते हैं वहाँ जब लोग सू करते हैं। भारत में है नहीं ना वो, इसी बात का फ़ायदा उठाते हैं ये, और क्या कर रहे हैं ये। और हुआ कुछ नहीं है, पोको इंडिया के सर पे चढ़ गया है। पोको इंडिया के सर पे जो है ना इनकी सक्सेस चढ़ गई है, इसीलिए ये पागल कुत्ते की तरह कस्टमर को बोल रहे हैं कि तुम्हारी गलती है, तुम्हारी गलती है। हर चीज़ में कस्टमर की गलती है, तुम्हारी तो कहीं गलती हो ही नहीं सकती सालो, तुम तो एकदम परफेक्ट कंपनी हो, दो कौड़ी की धकियानुसी कंपनी हो गए हो तुम। हर बात पे कस्टमर को ब्लेम करते हैं। ये जो एटीट्यूड है ना भाई, ये इनको ले डूबेगा, ये इनको एकदम ले डूबेगा किसी दिन।